kashmir के Shopian में आज सुबह एक Army अफसर का शव बरामद हुआ है। Lieutenant Umar Fayaz पैरी को मंगलवार रात को आतंकवादियों के द्वारा किडनैप किया गया था, जिसके बाद अब Shopian जिले की Herman चौक से उनका शव मिला है। पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। Umar Fayaz के शरीर पर गोलियों के निशान भी है। Umar Fayaz पैरी Shopian के ही रहने वाले थे। वे Army में डॉक्टर थे। उन्हें उनके घर से ही किडनैप किया गया था। बता दें कि एक मई को जम्मू के मेंढर सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग की गई। इस हमले में भारत के दो जवान शहीद हो गए, जिसके बाद भारतीय सेना ने भी पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया। बता दें कि हाल ही में बॉर्डर पर हमले के अलावा दोपहर को जम्मू एवं kashmir के Kulgam जिले में आतंकवादियों ने एक नकदी वैन पर हमला कर दिया और पांच पुलिसकर्मियों व एक बैंक कर्मी की हत्या कर दी थी। यह घटना Kulgam के पोम्बई गांव में हुई, जब अज्ञात संख्या में आतंकवादियों ने जम्मू एवं kashmir बैंक की नकदी वैन को निशाना बनाया था।